दोस्तो एक बार फिर से आप लोगों को बीच में मैं हाजिर हूँ बेह सीजन 3 की अपडेट लेकर दोस्तो आप लोगों को बता देता हूँ कि अगर आपने मेरा यूटूब चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से सस्क्राइब कर लीजिए क्योंकि आज मैं आपको बहुत बड़ी अपडेट से रूबरू करवाने जा रहा हूँ जैसे कि कुसल टंडन और जन्नीफर विंगीट और सिवे नारंग तीनों फिर से एक बार नजर आने वाले हैं बेहत सीजन 3 में बेहत सीजन 3 के लिए जन्नीफर विंगीट ने हाली में ही एक स्टेटमेंट जारी की है जिसमें उन्होंने बताया है कि आने वाले प्रोजक्ट बेहत सीजन 3 बहुत ज़्यादा दिल्चस्प होने जा रहा है बात की जाएं सिवे नारंग और जन्नीफर और कुसल टंडन की तो ये तीनों एक्टर एक ऐसे एक्टर्स हैं कि जिनोंने बेहत का हिस्सा रहे चुके हैं क्योंकि ये बात तो आपको पता है कि जन्नीफर विंगीट सीजन 1 से काम कर रही है सीजन 1 में जन्नीफर विंगीट ने जो किरदार निवाया था माया का वाकई में सूपर डूपर हिट तरीका से सूपर हिट हुआ था और उनके अपोजिट नजर आयते कुसल टंडन कुसल टंडन भी उस समय आरजुन सर्मा की भूमी का निवाने में पूरी तरीका से कामयाब रहे और कहीं न कहीं ओडियन्स ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था जिसके कारण कुसल टंडन दुनिया के फैबरेट हो चुके हैं साथी दोस्तों सीजन टू आया जिसमें सिवे नारंग ने एंटरी ली और वाकई में बेहत सीजन टू से बहुत ही ज़्यादा कामयावी हांसिल हुई सिवे नारंग को एक रूदर वाड़ा किरदार मिलाता रूदर के किरदार से बहुत ज़्यादा वो भी पॉपिलर और लोगों ने सिवे नारंग को भी वही प्यार दिया जो कुसल टर्णन को दिया और सिवे नारंग की विलगवग फैन फालोइंग काफी अधिक हो चुकी है दोस्तों आपको बता देता हूं कि सिवे नारंग और कुसल टर्णन दोनों ने हैं से ही एक अच्छी खासी विंग इड़ को जन्री披र विंगीड बांती है कि 120 Isso उनके लिए काफी लगी वी रहा है दोस्तो आपको बता देता हूं कि जन्री विंगीड दिसंबर के महिने से ही यका में निरी कर